नमस्कार साथियों, आज एक विशेष विषय पर हम आपसे चर्चा करने वाले हैं। चूँकि उत्तर प्रदेश के अंतर्गत आपने इस विषय वस्तु को सुना होगा, तो आखिर क्या पहलू है और किस कारण से ये विषय चर्चा में रहा, उसी बिंदु की हम थोड़ी सी यहाँ पे सूक्ष्म चर्चा आप सबके साथ करेंगे। एक्चुअली अभी आपने एक दो दिन पहले कुछ न्यूज़पेपर और कुछ पेपर कटिंग के माध्यम से ये सुना होगा कि अब राज्य सरकार ये निर्णय ले रही है कि जितने भी प्रदेश में सरकारी विद्यालय हैं उनको प्राइवेट प्लेयर के हाथों में दिया जाएगा। अर्थात एक तरीके से पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप को यहाँ पे मजबूत किया जाएगा ताकि जो विद्यालय की एक आमूलचूल व्यवस्था है उसमें और भी गति लाई जा सके। तो कुछ लोगों के बीच में ये सुनने में आया कि अब सरकार स्कूलों का प्राइवेटाइजेशन करने जा रही है या शिक्षकों की भर्ती वगैरह इससे प्रभावित होगी या क्या-क्या मसले इससे होने वाले हैं और सरकार की क्या इस जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप है इसको लेकर के, स्कूलों को लेकर के उसका क्या दृष्टिकोण है, उन्हीं सारे पहलुओं पर हम थोड़ी सी यहाँ पे चर्चा करेंगे। तो विशेषतः आज का जो हमारा मूल संदर्भ है वह वही है कि उत्तर प्रदेश में क्या जो स्कूल हैं उनको प्राइवेट हाथों में दिया जा रहा है या फिर सरकारी स्कूल एजिटेड रहेंगे, उसमें केवल प्राइवेट प्लेयर उसको जैसे होता ना गोद लेने की नीति कि उसको गोद लेकर के और उसको डेवलप करेंगे। तो उन्हीं पहलुओं की जब बात की जाए तो कह रहा है कि ट्रेनिंग प्रोग्राम से बेहतर किया जाएगा सरकारी स्कूलों का स्तर। अर्थात ये बात तो क्लियर हो गई कि सरकारी स्कूल में ट्रेनिंग होगी, मतलब सरकार भी रहेगी और प्राइवेट प्लेयर भी रहेंगे, दोनों मिल करके आगे बढ़ेंगे। हमारे यहाँ पे एक बड़ी पुरानी परिकल्पना है कि साथी हाथ बढ़ाना एक अकेला थक जाएगा। अक्सर आपने देखा होगा कि चूंकि सरकारी जो तंत्र होता है उसके थोड़ी सी लेट लटीप रवैये के कारण हमारा जो तंत्र जो होता है ना, उस कारण से इसकी एक जो स्थिति होती है वो जर्जर हो जाती है। जबकि प्राइवेट प्लेयर की जब बात करते हैं तो आपने प्राइवेट स्कूलों के माध्यम से देखा कि वह लोग हमेशा एक्टिव रहते हैं, हमेशा रिस्पॉन्सिबल रहते हैं और इसी कारण से उनका स्तर क्या होता है, एक डेवलप्ड स्तर होता है। तो सरकार ने इस बिंदु को रेखांकित किया कि अगर जो हम प्राइवेट प्लेयर को इन सरकारी स्कूलों के साथ मर्ज कर दें तो इस कारण से हो सकता हो कि हमारी भी दिशा दशा सुधर जाए, क्योंकि आज यूपी में पढ़ाई लिखाई का क्या स्तर है किसी से अनभिज्ञ आप ना है। आप भी जानते हैं कि पूरे प्रदेश की जनसंख्या जो है 2011 के अनुसार सड़सठ परसेंट पढ़ी लिखी है, तो एक बड़ा सा गैप है, लेकिन उसमें हम सुधार कर सकते हैं। क्रम में सरकार विभिन्न प्रकार के पहलुओं की शुरुआत भी की है, जैसे अभी मुख्यमंत्री के द्वारा ही आपने सुना भी होगा कि श्रावस्ती से स्कूल चलो अभियान 2.0 की शुरुआत भी की थी और इसी क्रम में और नए-नए प्रयोग वह समय-समय पे करते रहते हैं। अब अगर जो इसकी बात करें तो ट्रेनिंग प्रोग्राम हमारे यहाँ पे क्यों चालू किया गया, विशेष इसकी बात की जाए तो खासा ध्यान रखिएगा कि अब इसके माध्यम से होगा क्या कि जो स्कूलों के छात्र होंगे तो उन छात्रों से हायर एजुकेशन संस्थानों का भ्रमण कराया जाएगा। जैसे बड़े-बड़े जो शोध संस्थान होंगे तो जब वहां पे बच्चा जाएगा तो उसकी कार्यविधि, उसकी संकल्पना, उसमें क्या कार्य होते हैं, इन नई-नई चीजों को सीखेगा। फिर छात्रों को कैरियर राह चुनने में, क्योंकि हमारे यहाँ की सबसे बड़ी बाधा क्या होती है कि वह हमेशा फोकस रहता है कि हम एकेडमिक कर लें, लेकिन आगे हमें किस एक फील्ड में वर्क करना है उसके बारे में हमें लगता है कि बारहवीं तक के बच्चे को नहीं पता होता है। इवन बहुत सारे बच्चे तो जब ग्रेजुएशन कर लेते हैं तब उसके बाद सोचते हैं कि अच्छा ये नौकरी हमें करनी है तो हमें इस दिशा में कार्य करना चाहिए। तो इस गैप को भी कम करने के लिए कि कैरियर की जो राह है अगर जो उसे हम शुरू से ही सुनिश्चित कर दें तो बच्चा उसी दिशा में पढ़ाई करे। फिर इसके माध्यम से स्कूलों के स्तर में सुधार होगा। जाहिर सी बात है जब प्राइवेट प्लेयर यहाँ पे आएगा तो वह कुछ इन्वेस्ट वगैरह भी करेगा और इस कारण से स्कूल के स्तर में सुधार होगा ही होगा। अब इसमें क्या होगा, सेकेंडरी और जो सीनियर सेकेंडरी लेवल पर छात्र होते हैं उनको कुछ नया सीखने का मौका मिलेगा। सीधी सी बात है, जब संसाधन उपलब्ध होगा तो जितने भी हमारे बच्चे उस स्कूल से संबंधित होंगे, नौनिहाल की जब बात करें, वैसे जब उनके पास कुछ था ही नहीं तो वह क्या सीखते हैं, लेकिन जब उनके पास विभिन्न प्रकार के संसाधन, विभिन्न प्रकार के मटेरियल उपलब्ध होंगे तो वह नवीन खोजों की तरफ आकर्षित होंगे। इवन उनका मन भी लगेगा कि कुछ नया करके दिखाएं। प्रमुखता से छात्र अलग-अलग संस्थानों का भ्रमण करेंगे और वहां के तकनीकी को जानेंगे। अब ये तो बड़ी सत्य बात है कि जैसे गन्ना शोध संस्थान में गए तो वहां पे कैसे गन्ना के ऊपर शोध किया जाता है, सब्जी शोध संस्थान में गए तो वहां पे उसकी कार्यविधि को देखेंगे। हो सकता हो कि किसी बड़ी फैक्ट्री में जहां पे कपास से आपके धागे बनाए जाते हैं, हो सकता हो कि कोई स्टील मिल में गए जहां पे बर्तन बनाए जाते हैं। तो ये तो एक पहलू हो गया, लेकिन इसके अलावा बहुत सारे ऐसे संस्थान हैं जिसमें जा करके उनका एक जो मानसिक विकास होता है वह इसमें देखने मिलेगा। तो अगर जो हम फीचर की बात करें तो फीचर तो किसी निगेटिविटी को यहाँ पे नहीं फोकस करता, बल्कि ओवरऑल कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि हम पॉजिटिव दिशा में आगे बढ़ने की बात करें। अब अगर जो इसकी बात करें तो इसका वर्जन क्या है, खासा ध्यान रखिएगा, क्योंकि अब बच्चों को यहाँ पे भेजा जाएगा तो कौन-कौन से बच्चे किस-किस तरीके से, तो छात्र जो होंगे वह और भी स्कूलों में जाएंगे, मतलब अदर अदर जो मतलब कह सकते हो कि हमारे यहाँ का कोई डेवलप स्कूल है, कोई पिछड़ा स्कूल है, क्या उसकी स्थिति है, कैसे वहाँ पे पढ़ाई लिखाई होती है, उस तरीके से विभिन्न प्रकार के स्कूलों में जाकर के वहाँ के जो छात्र होंगे उनसे मिलकर के उस एजुकेशन सिस्टम को समझने की बात करें। जैसे मान लेते हैं कि हमारे प्रदेश में कोई मदरसा है, कोई संस्कृत कॉलेज है, कोई सीबीएसई बोर्ड से संबंधित कॉलेज है, कोई विद्या मंदिर है, कोई प्राइमरी स्कूल है। तो जब अलग अलग विद्यालय में जाएँगे तो वहाँ का कल्चर क्या है, उन सारी पहलुओं को वह सीख पाएँगे। पुनः यहीं पर जब वह अलग अलग विद्यालय में जाएँगे तो वहीं से बच्चों को पढ़ाने का जो तरीका होता है वह भी सीखने में समझ में आएगा कि आखिर किस एक संदर्भ में किस एक स्तर से पढ़ाई की जाती है। जैसे प्राइवेट स्कूल वाले क्या कोई नई तकनीकी का इस्तेमाल करते हैं, क्या डिजिटल बोर्ड उनके यहाँ पे लगा है कि वह भ्रमण करके पढ़ाई कराते हैं, कि वह प्रोजेक्ट वर्क दे करके पढ़ाई करते हैं। इन सारी पहलुओं की जब बात की जाए तो मतलब पढ़ाई लिखाई का जो तरीका होता है वह भी इसमें शामिल हो जाएगा। अब ज़ाहिर सी बात है, जो बच्चे जाएँगे, कौन कौन से बच्चे जाएँगे, क्या सभी बच्चे को, वो जो छोटा सा बच्चा है केजी में, उससे इससे क्या लेना देना, उसको नहीं लिया जाएगा। अब ज़ाहिर सी बात ही है, एक अच्छा बच्चा भी होगा जो मान लेते हैं ग्रेजुएशन से ऊपर पीजी वगैरह की कोर्स कर रहा है तो उसको लिया जाएगा नहीं। यहाँ पे उन बच्चों को लिया जाएगा जिनके अंदर एक नया उत्साह होता है, एक नया जुनून होता है कुछ नया करने का। तो इस आयु वर्ग की जब बात की, मतलब कह सकते हो टीन एज की जब बात की जाती है 15 से 18 साल के बच्चों को, तो वह इसमें शामिल किए जाएँगे। खासा ध्यान रखिएगा। अब अगर जो देखा जाए तो इसमें अलग अलग प्रकार से, जैसे हमने अलग अलग कैटेगरी के विद्यालय की बात की, उसी तरीके से अलग अलग कैटेगरी में भी, जैसे मेडिकल कॉलेज, कैसे वहां की पढ़ाई लिखाई होती है, क्योंकि वहां भी तो छात्र पढ़ते हैं। जैसे नर्सिंग संस्था, वहां पे कैसे आपके लड़के और लड़कियां पढ़ाई लिखाई करते हैं, उनका क्या रोल होता है कि आपके एक तरीके से प्रैक्टिकल वर्क करते करते वह क्लासरूम में भी इंगेज होते हैं और उनकी दिनचर्या क्या होती है, पढ़ाई लिखाई कैसे होता है, मतलब पूरे पहलू को यहाँ पे क्या करेंगे, वह जानने की कोशिश करेंगे। प्रमुखता से अगर जो इसी क्रम में बात की जाए तो अब बात होगी इसके संदर्भ में क्या सुविधा होगी। ज़ाहिर सी बात है, तो सीधी सी संकल्पना है कि ट्विनिंग आप स्कूल प्रोग्राम के तहत जब ये बच्चे अलग अलग इंस्टीट्यूट या संस्थान में जाएँगे, उनको आपस में कनेक्ट किया जाएगा, तो इसके माध्यम से स्कूलों के स्तर में सुधार होगा। ये तो सत्य बात है भाई, कोई अपना क्यों, मतलब कोई अपनी खिल्ली क्यों उड़ाएगा, वह हमेशा कुछ बेहतर करने की बात करेगा, तो उसे बेहतर करने के मामले में कहीं ना कहीं उसके स्तर में सुधार होगी। और साथ ही साथ जो हायर सेकेंडर और सेकेंडरी स्तर के जो बच्चे होंगे उन्हें कुछ नया सीखने का मौका मिलेगा। सीधी सी बात है, जब वह भ्रमण करेंगे, कुछ नए लोकेशन में जाएंगे, कुछ नई चीज़ों को जानेंगे, तो उसे अपने अंदर भी इम्प्लीमेंट करने की बात करेंगे, तो उन्हें कुछ नया सीखने का अवसर मिलेगा। साथ ही साथ जब अलग अलग संस्थान में भ्रमण करेंगे तो वहां तकनीकी के बारे में जानेंगे। जाहिर सी बात है, अलग अलग तरीके से अलग अलग संस्थानों में पढ़ाई लिखाई, अलग अलग संस्थानों में अलग अलग कार्यशैली, इन सारे पहलुओं को वह यहाँ पे जान पाएंगे। पढ़े भारत बढ़े भारत हमारा एक मोटो है, हमें सबको साक्षर बनाना है। तो इस कारण से पढ़े भारत बढ़े भारत अभियान को इस ट्विनिंग प्रोग्राम के माध्यम से स्कूल के जो बच्चे हैं उसके माध्यम से उनको स्मार्ट बनाना है। ओवरऑल बच्चों का हमें ग्रोथ करना है, इस पूरी प्रक्रिया के माध्यम से। अब इसके माध्यम से सभी ब्लॉक में जो सर्वाधिक सात संख्या वाले बच्चे होंगे उनको अधिक से अधिक मात्रा में स्मार्ट बनाए जाने की संकल्पना है। और इस आधार पे कार्यक्रम की जब बात की जाए तो इसके माध्यम से जो दूसरे बच्चे होंगे जब वो उनके साथ जुड़ेंगे तो वह अन्य दूसरे बच्चों के साथ जुड़ करके इस कार्यक्रम को और भी व्यवहारिक तरीके को बताते हुए आगे बढ़ाएंगे, ताकि वह एक दूसरे से मिल करके, अक्सर आपने देखा होगा हमारे यहाँ पे ये परिकल्पना होती है, बच्चे को साई किस्म का बोला जाता है कि यह शर्मीला है, बोलता नहीं है। आखिर बोलता क्यों नहीं? कभी इसको देखा? भाई उसे चार लोगों के बीच में जब तक नहीं भेजा जाएगा, उसकी प्रकृति को नहीं निखारा जाएगा, उसके अंदर की प्रतिभाओं को नहीं पहचाना जाएगा, तो बच्चे को हम शर्मीला कहते कहते किनारे करते रहेंगे। तो इस कारण से उसको जब अलग-अलग व्यक्तियों से मिलाया जाएगा तो उसके अंदर एक जो कह सकते हैं ना कि मतलब जो उसकी अंदर की एक क्षमता है उसे पूरा एक स्तर मिलेगा और उसको डेवलप करने का एक पूरा प्लेस मिलेगा। खास अगर देखा जाए तो अब इसमें होगा क्या, तो सुविधा के अंतर्गत ही जो चयनित ग्रामीण क्षेत्र के स्कूली बच्चे होंगे उनको शहरी क्षेत्र में भेजा जाएगा। गांव के बच्चे शहर जाएंगे और साथ ही साथ मान लेते हैं कोई शहर का बच्चा है तो उसे गांव क्षेत्र में भेजा जाएगा ताकि वह दोनों लोकेशन को समझ पाए। पुनः इसके अलावा देखा जाए तो बच्चे को इसके साथ जोड़ने का एक ही मतलब है कि बच्चे को जब इसके साथ जोड़ा जाएगा तो जो उनके अनुभव होंगे वह जाहिर सी बात है अपने में मिलेंगे तो अपने में साझा करेंगे। जैसे शहर का बच्चा गांव के बच्चे से, गांव का बच्चा शहर के बच्चे से, तो जब वह आपस में मिलेंगे तो उनका एक अपना खुद का क्या होगा, ओवरव्यू होगा, जो इस माध्यम से अपना साझा करेंगे। और खास करके कहीं ना कहीं चूंकि गांव के बच्चे अधिकतर ऐसे देखने में आता है कि वह थोड़ी पढ़ाई लिखाई में ढीले ढाले होते हैं, तो उनके ऊपर कुछ ज्यादा फोकस रखा जाएगा। अब बात की जा रही है अगर सरकार की, तो सरकार इसके माध्यम से चाहती क्या है, तो सरकार का मानना यह है कि जो गांव क्षेत्र के बच्चे होते हैं वह शहरी क्षेत्र के बच्चे में संकोची, वही हमने कहा शर्मीलापन। तो शहर के बच्चे आपने देखा होगा पापा के सामने बोल करके पापा ये काम है वो काम है, इवन अगर जो किसी नए रिश्तेदार के आगमन की बात की जाए तो उसमें भी वह डरता नहीं है, मतलब वो पूरी तरीके से ओपन माइंडेड होता है। जबकि गांव का बच्चा कोई पूछ ले किस क्लास में पढ़ते हो तो मुंह बनाना चालू कर देता है। तो वही वाली बात हो रही है कि बच्चे के अंदर जो ये संकोच है, जो शर्मीलापन है, उसे दूर किया जाए और उस आधार पे कहीं ना कहीं वह एक ओपन माइंड, जैसे सर, शहर का बच्चा होता है बिल्कुल द्वंद्व तरीके से घूमता टहलता है, कोई उसे निर्भीकता का कोई ऐसा टेंशन ना होता है कि मतलब कोई डर है या कोई ऐसा पहलू है, तो उस तरीके से उसमें एक ओपननेस आए। इसके अलावा साथ ही साथ ग्रामीण क्षेत्र के जो स्कूल होंगे, क्योंकि सरकार शहरों में तो लगभग लगभग व्यवस्थाएं आपकी ज़्यादा से ज़्यादा उपलब्ध होती हैं, लेकिन गांव में व्यवस्थाएं कम होती हैं, तो इस कारण से गांव के अधिक से अधिक स्कूल क्या किए जाएंगे, इससे जोड़े जाएंगे। और सबसे बड़ी बात क्या होगी कि जो बारहवीं पास बच्चा होगा उसे ये कम से कम इतना तो पता हो कि आगे की हमें किस स्तर पे पढ़ाई करनी है, और उसके लिए वह अपने भविष्य की रूपरेखा को भी जान पाए और उस दिशा में तैयारी और उसके आधार पे पठन पाठन को वह चयन कर पाए।
विशेषतः अब सरकार की जब बात की जाए तो ये कितने महीने तक प्रोग्राम चलाएगी, तो ध्यान रखिएगा ये तीन महीने तक चलने वाला एक विशेष प्रोग्राम होगा, जिसका क्रम है अक्टूबर से दिसंबर तक। अक्टूबर में चालू होगा, दिसंबर में इसको समाप्त कर दिया जाएगा। छात्रों को जितने भी बड़े बड़े संस्थान हैं, जैसे हायर एजुकेशन संस्थान है, उसमें भेजा जाएगा और इसके माध्यम से कह सकते हो तीस सितंबर तक जितने भी हमारे जिले हैं उनसे एक सूची वगैरह मांगी जा रही है, जिसके आधार पे क्या होगा, किन किन विद्यालयों में किन किन को भेजा जाएगा, उसका एक रोड मैप तैयार होगा। जैसे हमने कुछ देखा कि गुड़गांव के ब्लॉक जो हैं वहां पे पचास स्कूल चयनित किए गए हैं, जिसमें फर्रुखनगर ब्लॉक की जब बात की जाए तो उसमें से उन्नीस आपके हैं, पटौदी स्कूल की जब बात की जाए तो उससे आपके छब्बीस स्कूल हैं, सोहना ब्लॉक की जब बात की तो आपके छब्बीस स्कूल ऐसे शामिल किए गए हैं। तो ऐसे जिले के संदर्भ में अलग अलग ब्लॉकों को क्या किया गया है, इसमें सम्मिलित किया गया है। तो एक संशय जो हमारे भी मन में था, पहली बार जब हमने इस टाइटल को देखा तो हमने यही सोचा कि मतलब सरकार स्कूलों को प्राइवेट कर रही है, लेकिन अब जानकारी के लिए बता दें कि सरकार का यहाँ पे कोई मोटो नहीं, ना तो टीचर की वैकेंसी को लेकर के, ना तो बच्चे को रीडेवलप करने के लिए, ना तो आपकी स्कूलों को प्राइवेट करने के लिए। इसका पूरा पूरा एक जो रोड मॉडल है वो यही है कि जो हमारे बच्चे हमेशा कहीं ना कहीं पीछे रहते हैं, उन खास करके एक वर्ग के बच्चों से, तो उन्हें एक साथ मिला देना ताकि वह लोग भी उस मुख्य धारा में क्या करें, उनके साथ हाथ से हाथ मिला करके चल पाए। विशेषतः आज के बिंदु को हम यहीं तक रखते हैं, बाकी किसी नए पहलू किसी नए बिंदु के साथ आपसे मुलाकात होगी। आज के लिए इतना ही। Thank you, all the best.